हेलो गाइज, आज हम बनाएंगे वेज मोमोज, बिलकुल मार्किट स्टाइल और चटनी भी एकदम से मार्किट स्टाइल, तो चलिए बनाते हैं, सबसे पहले एक पाउल में हम सबजियां ले लेंगे, यहाँ पर मैंने कैबिज ली है, फिर एक बड़ा अनियन लिया है और कै नाइफ से ही फाइन चोप कीजिएगा, सबजियों को हमें बिलकुल बारीक करना है, अब एक बड़ा सा फ्राइंक पैन ले ले लेंगे, या कड़ाई ले लीजिए, जो भी आपके पास हो, उसमें मैंने थोड़ा सा ओयल डाला है, और उसमें एक चमच मैंने चौप्ट गा अगर हम लो फ्लेम पे पकाएंगे, तो सबजियों अपना पानी छोड़ देंगी और सौगी हो जाएंगी, तो अब मैं इसमें एड कर रही हूं ब्लेक पेपर पावडर, ब्लेक पेपर पावडर मैं हाप टी स्पून डाल रही हूं लगबग, अब मैं इसमें वन टी अब हम इसमें नमक डाला है, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और गैस को यहां पर बंद कर दीजिये, और इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे, उससे पहले हम इसमें हरा धनिया डालेंगे, अगर आपके पास प्रिंग अनियन है, तो आप वो भी चॉप करके ब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे, और यह फिलिंग तयार हो गई है, अब हम डो लगा लेंगे, यहां पर मैंने लगबक डेड़ कप मैदा लिया है, अब मैं इसमें नमक डालेंगे, आप यहां पर अपने टेस्ट के अकोर्डिंग ली नमक डालें, मैं यहां पर ह गूंद लेंगे पानी डालके, आपको जितना रिक्वार्मेंट लगे उतना इसमें पानी एड कीजिएगा, हमें इसका सोप्ट डो बनाना है, इसको हमें हार्ड बिल्कुल भी नहीं रखना है, यह देखिए, मैं इसको अच्छे से गूंद लूँगी, अब मैं इसके उप 15 मिनट के लिए रखें इसे, ताकि हमारा जो डो है, वो अच्छे से सैट हो जाए, यह देखिए, कितना अच्छा और सॉप्ट डो बना है, इसको साइड में रख देंगे, अब हम बनाएंगे चटनी, जो हम मोमोज के साथ खाते हैं, उसके लिए एक भगोने में एक गलास पानी ले ले और टमाटर ले ले, चार टमाटर में ले रही हूँ, जिसमें 2 देसी टमाटर हैं और 2 हाइब्री टमाटर हैं, उनको उपर से कट लगा लिया है, और मैंने 7-8 लाल सुखी मिर्च डाली है, टमाटर में कट इसलिए लगाते हैं, ताकि जो हम इसका छिलका अच तो अब हम टमाटर और यह हमारा थंडा हो गया है अब इसको हम इसका जो उपर का जो छिलका है उसको रिमोव कर लेंगे और उपर से हम इस पार्ट को भी काट के अलग कर देंगे तो अब इसको हम मिक्सी के जार में डाल लेंगे देखिए इसका हमें बिल्कुल fine paste बनाना है और इसको अब हम पीस लेंगे ये देखिए मैंने पीस लिया है और ये कितना अच्छा इसका color आया है अब हम इसको तड़का लगाएंगे उसके लिए एक frying pan ले लेंगे उसमें डालेंगे 2 teaspoon oil लगबग और इसमें 2 teaspoon ही हम chopped garlic डालेंगे और इसको हलकासा brown होने तक भून लेंगे जैसे ही ये brown हो जाएगा इसमें हम हरी मिर्च अड़ करेंगे हरी मिर्च आप अपने taste के accordingly डालें अगर आपको बहुत तीखा पसंद है तो आप इसमें हरी मिर्च की मात्रा बढ़ा सकते हैं वैसे ये चटनी बहुत तीखी ही होती है क्योंके हमने इसमें काफी सारी मिर्ची अड़ की है अब हम इसमें टमाटर और मिर्च का जो पेस्ट बनाया है वो डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे नमक आप अपने taste के accordingly डालें यहाँ पर मैं half teaspoon से थोड़ा कम ही डाल रही हूँ और one teaspoon हम इसमें चीनी डाल रहे हैं अब इसमें मैं vinegar एड़ करूँगी विनेगर भी मैंने यहाँ पर half teaspoon डाला है और अब इसमें half teaspoon ही आप soya sauce एड़ कर दीजिए और इसको अच्छे से mix कर लीजिए हमें इसे बहुत जादा नहीं पकाना है और यह ठंडा करके हमारी जो है चटनी एकदम से तयार है अब हम देखते हैं डो डो देखें बहुत ही soft हो गया है अब हम इसको roll कर लेंगे और इसको हम इसमें से छोटी छोटी बॉल्स निकाल लेंगे इसको हातों में smooth कर लेंगे अच्छे सिक अब इसको बेल लेंगे हमने इसमें थोड़ा सा oil डाला था उपर से तो इसलिए यह नीचे चिपकेगा नहीं और इसको ऐसे हम एक पूरी की तरह बेल लेंगे जितनी हम पूरी बनाते हैं उतनी ही size में हम इसको बेल लेंगे अब हम इसमें feeling जो हमने बनाई थी उसको ठंडा कर लिया है हमने और इसको मैं इसमें डालूँगी आप अच्छे से इसमें feeling अड़ करें देखिए मैं थोड़ी सी और इसमें feeling भर दूँगी अब इसको आप जिस सेप में बनाना चाहे उस सेप में इसको फोल्ड कर लीजिए मैं यहाँ पर इसको गोल राउंड बोल्ड की तरह बनाऊंगी तो हम ऐसे थोड़ा थोड़ा फोल्ड करते जाएंगे और feeling अगर बहार निकले तो इसको हाथों से थोड़ा सा दबा दीजी अंदर की साइड और ऐसे करके हम इसको यह soft इतना लकीला होता है कि आप इसको कितना भी खीच सकते हैं तो यह बहुत easily बन जाते हैं यह देखिए इसको मैं थोड़ा सा राउंड में घुमा दूँगी ताकि उपर से यह खुले नहीं अच्छे से feel कर दीजिए देखिए हमारे यह momos तयार है ऐसे ही मैं तारे बना लूँगी अब मैं यहाँ पर steamer तो मेरे पास नहीं है तो मैं यहाँ पर rice cooker का use कर रही हूँ उसमें मैंने पानी गरम होने के लिए रखा है और idli maker का मैं यहाँ पर use कर रही हूँ इसको मैंने grease कर लिया है और मैं इसमें grease करके momos रख रही हूँ यह देखिए grease करने से जो है हमारे momos इसमें चिपकेंगे नहीं अच्छे से निकल आएंगे तो ऐसे ही मैंने सारे momos इसमें रख दिये हैं यह देखिए अब हम rice cooker को check कर लेंगे यह देखिए पानी पक रहा है अच्छे से अब मैं इसमें इसको 15 से 20 मिनट तक आपको steam करना है जब तक कि यह थोड़ा सा transparent ना दिखने लगे यह देखिए मैं यहाँ पर इसको check कर रही हूं और यह देखिए यह transparent दिख रहे हैं सबजी हमारी बाहर दिखने लगी है मैं आपको दिखाती हूं यह देखिए कितना अच्छे से सबजी का color हमें बाहर दिख रहा है यानि कि यह अच्छे से cook हो गए है अब इनको हम सर्व क पसंद आती है तो मेरे चैनल को जदा से जदा लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेयर करें थैंक यू